हेलो गाइस, तो कैसे हैं आप लोग? तो गाइस न्यू अपडेट आ गई है 1.60.3 की। तो गाइस इसकी न्यू लैग फिक्स कॉन्फिग लेके हम आ गए हैं। तो गाइस इसमें हमारे पास तीन कॉन्फिग है। तो गाइस इनकी जो डाउनलोड लिंक है वो आपको डिस्क्रिप्शन और कमेंट सेक्शन में मिल जाएगी, आप इजीली डाउनलोड कर सकते हैं। आपके पास कोई ऐड नहीं आएगी, कोई स्किप अप ऐड नहीं आएगी, डायरेक्ट डाउनलोड होगी। और गाइस आप देख सकते हैं हमारी गेम कितनी स्मूथ चल रही है। आपकी गेम भी बिल्कुल ऐसी स्मूथ चलेगी, कोई भी लैग नहीं आएगा, कोई भी इशू नहीं आएगा। अगर आपके पास ऑटो बैक, लेट लॉबी जैसे प्रॉब्लम्स आ रहे हैं वो भी बिल्कुल फिक्स हो जाएंगे। और गाइज इसमें हमारे पास तीन लैग फिक्स कॉन्फिग है। तो जो पहली है वो है full VBot Adam black screen lag fix config, दूसरी है पड़ी वीबोट लैग फिक्स कॉन्फिग और तीसरी है we skin lag fix config. आप कोई भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन अगर आपके फ़ोन की रैम वन जी बी है और आपका बहुत ज़्यादा लैग होता है तो आपने फिर full VBot Adam black screen config को यूज़ करना है। इसको हमने बहुत ज़्यादा मॉडिफाई किया हुआ है, इसका जो आपका लैग है वो बिल्कुल ही फिक्स हो जाएगा। और गाइज अगर आप हमारे चैनल पे पहली बार आए हैं तो अपने फ़ोन का मॉडल और रैम ज़रूर बताएं कमेंट सेक्शन में, ताकि हम उसको कॉन्फिग में ऐड करवा सकें। और गाइज अगर आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें। हम जो भी टिप्स एंड ट्रिक्स देते हैं वो हंड्रेड परसेंट वर्क करती है, कोई ऐसी टिप या ट्रिक नहीं है जो वर्क ना करे। और चले अब मैं आपको कॉन्फिग भी लगा कर दिखा देता हूँ, जो आपका लैग होगा वो बिल्कुल ही फिक्स हो जाएगा। तो चलो शुरू करते हैं।
तो गाइस सबसे पहले मैं आपको अपने फ़ोन की रैम दिखा देता हूँ। तो हम अबाउट फ़ोन में जाएंगे तो आप देख सकते हैं मेरे फ़ोन की रैम दो जी बी है, एंड्रॉइड फाइव पॉइंट वन है। तो इसके बाद आपने वहाँ चले जाना है जहाँ आपने मेरी कॉन्फिग फाइल रखी है। मैंने यहाँ फाइल्स में रखी हुई है, तो हम फाइल्स को ओपन करेंगे। तो गाइस हमारे पास यहाँ से तीन से छः जी बी रैम वाली कॉन्फिग है, पाँच सौ बारह से one point five G B RAM वाली कॉन्फिग है और आठ सौ एम बी से दो जी बी रैम वाली कॉन्फिग है। ये न्यू लैग फिक्स कॉन्फिग है वन पॉइंट सिक्सटी पॉइंट थ्री। तो आपने इनको एक्सट्रैक्ट कर लेना है। एक्सट्रैक्ट कैसे करेंगे? किसी भी रार एक्सट्रैक्टर से। तो आपने रार एक्सट्रैक्टर को ओपन करना है। अब आपने वहाँ चले जाना है जहाँ आपने मेरी कॉन्फिग फाइल रखी हुई है। एसडी कार्ड में यहाँ पर कॉन्फिग फाइल रखी हुई है। तो गाइस अब आपने देख लेना है आपके फ़ोन की रैम कितनी है। मेरे फ़ोन की रैम दो जी बी है, इसलिए मैं दो जी वाली पे टैप करूँगा और एक्सट्रैक्ट here कर दूंगा। तो गाइस ये अभी एक्सट्रैक्ट हो जाएगी। हमारे पास तीन कॉन्फिग आएंगी, full VBot Adam config, black screen, VBot lag fix config जो कि नॉर्मल होगी और we skin lag fix config. तो आप कोई भी यूज़ कर सकते हैं। अगर आपको बहुत ज़्यादा स्मूथ गेम प्ले चाहिए और आपके फ़ोन की रैम वन जी बी है तो फिर आप full VBot Adam config black screen use करें, क्योंकि इसको हमारी वेबसाइट ने बहुत ज़्यादा मॉडिफाई किया है। इसमें जो आपका गेम का लैग होता है वो बिल्कुल ही खत्म हो जाता है, आपके पास कोई भी इशू नहीं आता, कोई भी लैग नहीं आता। तो गाइज ये एक्सट्रैक्ट हो गई। अब आपने वापस वहीं चले जाना है जहाँ आपने मेरी कॉन्फिग फाइल रखी है। मैंने यहाँ फाइल्स में रखी हुई है। एक बार बैक करना है, वापस जाना है, ये तीनों कॉन्फिग फाइल आ जाएंगे, full VBot Adam black screen config, VBot lag fix config, V skin lag fix config. तो अब आपने करना क्या, आपने जाना है इंटरनल स्टोरेज में। तो हम बैक करेंगे, इंटरनल स्टोरेज, एंड्रॉइड डाटा। यहाँ जाने के बाद आपने कॉम डॉट डी टी एस और फ्री फायर को ढूंढना है, इसको ओपन करना है, फाइल्स को ओपन करना है, कंटेंट कैचे को ओपन करना है और ऑप्शनल को यहाँ से कट कर लेना है। इसको कट करने के बाद आपने वापस वहीं जाना है जहाँ आपने मेरी कॉन्फिग फाइल रखी हुई है। तो हम बैक करते हैं, मैंने एसडी कार्ड में रखी हुई है तो हम बैक करते हैं।
एसडी कार्ड यहाँ पर। तो गाइस अब आपने देख लेना आप कौन सी कॉन्फ़िग लगाना चाहते हैं। अगर आपके फ़ोन की रैम वन जी बी और बहुत ज़्यादा लैग होता है तो फिर आपने फुल वीबोट आदम कॉन्फ़िग को यूज़ करना है ब्लैक स्क्रीन वाली को। तो हम पहली वाली को ओपन करते हैं कॉम डॉट डी टी एस को, फाइल्स को, कंटेंट कैचे को, और यहाँ ऑप्शनल को पेस्ट कर देते हैं। तो आपने इसको पेस्ट कर देना है। तो यहाँ पहले पेस्ट हुआ हुआ है, ये कंफर्म करेंगे तो ये भी रिप्लेस कर देगा। तो गाइज अब हमारा सारा काम हो गया, सिर्फ एक काम रह गया। तो अब आपने करना क्या, आपने वापस जाना है इंटरनल स्टोरेज में। तो हम बैक करते हैं, इंटरनल स्टोरेज, एंड्रॉइड डाटा, यहाँ जाने के बाद आपने com dot D T S dot free fire को ढूंढना है, इस पर टैप करना है और इसको डिलीट कर देना है। और गाइज अब आपने यहाँ पर वो वाली config file पेस्ट करनी है जो मैंने आपको दी है, जो आपने डाउनलोड की है मेरे लिंक से। तो हम वापस वहीं जाएंगे एसडी कार्ड में यहाँ पे। तो गाइज वो जो ऑप्शनल वाली फाइल थी वो हमने फुल वीबोट आदम config ब्लैक स्क्रीन में पेस्ट की थी, इसलिए हम इसको ओपन करेंगे, com dot D T S dot free fire को यहाँ से कॉपी कर लेंगे। इसको कॉपी करने के बाद आपने वापस जाना है इंटरनल स्टोरेज में। तो हम बैक करते हैं, इंटरनल स्टोरेज, एंड्रॉइड डाटा, यहाँ जाने के बाद आपने इसको पेस्ट कर देना है। तो गाइस जो हमारी लैग फिक्स config है वो पेस्ट हो गया, जो आपका लैग होगा वो बिल्कुल ही खत्म हो गया होगा। और गाइस अगर आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें। हम जो भी टिप्स एंड ट्रिक्स देते हैं वो हंड्रेड परसेंट वर्क करती है, कोई ऐसी टिप या ट्रिक नहीं है जो वर्क ना करे।